क्या ट्विटर को लेकर एलोन मस्क वो करने वाले हैं जो उन्होंने आज तक नहीं किया? मैं हूँ अनिमेश और समझ में ये नहीं आ रहा है कि एलोन मस्क ने ट्विटर को खरीदा है या मुसीबतें मोल ले ली हैं, क्योंकि चैलेंजेस कम होते दिखाई नहीं दे रहे हैं। पहले ट्विटर को प्रॉफिटेबल बनाने के लिए उन्होंने अपने एम्प्लॉयज़ की छटनी शुरू की, अब वो एम्प्लॉयज़ कोर्ट चले गए हैं। कहा है कि एलोन मस्क का तरीका सही नहीं है, ये कैलिफोर्निया लॉ के खिलाफ है। कोर्ट का फैसला जब आएगा तब आएगा। उससे पहले एलोन मस्क ने ये कहा कि हम इस वक्त ट्विटर को एक फ्री प्लेटफॉर्म बनाना चाहते हैं और एक्टिविस्ट एक्टिव हो गए कि इससे तो हेट स्पीच को बढ़ावा मिलेगा, कैसे कंट्रोल किया जाएगा इसका कोई तरीका नहीं है, जिसका असर रेवेन्यू पे दिख रहा है। जो ट्विटर के एडवर्टाइजर्स हैं, जिसमें ऑडी है, जनरल मोटर्स हैं, ऐसे बहुत सारे एडवर्टाइजर्स ने अपना एडवर्टीजमेंट ट्विटर पे रोक दिया है फिलहाल के लिए। कहा है कि ट्विटर पे जो हो रहा है वो ना तो मस्क को समझ में आ रहा है ना हमको समझ में आ रहा है, इसीलिए फिलहाल एड रेवेन्यू रोका जा रहा है। एलोन मस्क ने यह कहा था कि ट्विटर को हर दिन चार मिलियन डॉलर का घाटा हो रहा है, ऐसे में अगर एड रेवेन्यू कम हो रहा है तो ये घाटा और बढ़ेगा। उसके अलावा जो दिक्कत है वो ये है कि ट्विटर को लेकर अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन ने स्टेटमेंट दिया है कि ट्विटर तो बायस्ड नज़र आ रहा है क्योंकि उसमें कोई एडिटर नहीं है और बिना एडिट के अनबायस्ड कंटेंट कैसे सभी तक पहुंचेगा ये कहना बड़ा मुश्किल है। कुल मिलाकर ये है कि एलोन मस्क के लिए चैलेंजेस बढ़ते नज़र आ रहे हैं और अब तो अमेरिकन सरकार भी खिलाफ नज़र आ रही है। अब इस पे एक जो एलोन मस्क को काम करना पड़ सकता है वो उन्होंने आज तक नहीं किया है। एलोन मस्क की टेस्ला की बात करें, स्पेसएक्स की बात करें या स्टारलिंक की बात करें, यहाँ पर एडवर्टीजमेंट की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। इतने स्ट्रांग ब्रांड हैं कि अपने आप चलते हैं। इनफैक्ट टेस्ला खरीदने वाला खुद एडवर्टाइजर होता है, वो सोशल मीडिया पे जा जाके फ्लॉन्ट करता है कि उसके पास टेस्ला है और ये वर्ड ऑफ माउथ टेस्ला की बिक्री बढ़ाता है। लेकिन ट्विटर के साथ ऐसा नहीं है। ट्विटर का रोजी रोटी का मामला ही एडवर्टीजमेंट से जुड़ा हुआ है, जिसे लाने के लिए एलोन मस्क को दरवाजे दरवाजे जाना पड़ सकता है या अपनी टीम को भेजना पड़ सकता है। तो क्या ट्विटर को संभालने के लिए अब एलोन मस्क वो करेंगे जो उन्होंने कभी नहीं किया? और क्या ये जो सीरीज़ ऑफ चैलेंजेस शुरुआती दौर में एलोन मस्क के सामने आते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, इससे निकलने का कोई रास्ता दिखाई देगा?